हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं Pooja Singh and welcome back to my channel accounting master class. और अगर आप फर्स्ट टाइम विजिटर हैं मेरे चैनल पर तो मैं बता देती हूं कि मेरे इस चैनल पर आपको class eleventh, twelfth, B B A, B Com और MBA के जितने भी अकाउंटिंग के पेपर हैं उसकी कंप्लीट लेक्चर वीडियो सीरीज मिलती है, जिसमें मैंने बहुत ही डिटेल में हर important topic with notes and numerical cover किया है। तो इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाइए और इन लेक्चर वीडियोस की मदद से पढ़ना शुरू करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिए, ठीक है, ताकि वो भी पढ़ें, राइट। लास्ट लेक्चर में हमने लेवल्स ऑफ मटेरियल डिस्कस किया था। हमने देखा था maximum level, minimum level, reorder level, danger level, ये सारे ही टॉपिक कवर किए थे। इन पे न्यूमेरिकल भी लगाया था। अब I hope अब आपका जो कॉन्सेप्ट है ना रिगार्डिंग लेवल्स ऑफ मटेरियल वो अब क्लियर हो गया होगा। वैसे उस वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा आपको। ओके, आज इस लेक्चर में, चलिए आज के लेक्चर की हम बात करते हैं। आज के इस लेक्चर में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, that is E O Q, economic order quantity. मैं देखती हूँ चाहे BBA का पेपर हो चाहे B.COM का पेपर हो, कॉस्ट अकाउंटिंग का, EOQ पर क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। इस पे थ्योरी भी आ सकती है, न्यूमेरिकल भी आ सकता है और कभी कभार लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में थ्योरी प्लस न्यूमेरिकल दोनों एक ही में पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो इस लेक्चर को ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा। कोई डाउट हो, कोई फीडबैक देना हो तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। वैसे ये जो EOQ है, this is one of the very interesting and very easy topic of cost accounting, ठीक है। ये जो EOQ है कॉस्ट अकाउंटिंग का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अभी देखिएगा इसमें ग्राफ वगैरह बनता है, ठीक है। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और ये उतना ही ईजी भी है और सबसे अच्छी बात है एग्जाम में भी बहुत पूछा जाता है। तो ये एक स्कोरिंग टॉपिक है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। चलिए डिटेल में देखते हैं क्या क्या डिस्कस करेंगे आज के लेक्चर में। सबसे पहले हम देखेंगे कि EOQ क्या होता है, क्या मतलब है। फिर देखेंगे कौन कौन से फैक्टर्स हैं जिन पे EOQ डिपेंड करता है। उसके बाद हम EOQ कैलकुलेट करेंगे with the help of formula, ठीक है। EOQ पे बेस्ड हम एक न्यूमेरिकल करेंगे और इस न्यूमेरिकल को करने के लिए हम देखेंगे कि क्या फॉर्मूला यूज किया जाता है, ठीक है। और EOQ को हम ग्राफ पे भी शो करेंगे, ग्राफिकल मेथड से भी EOQ निकालने की कोशिश करेंगे। तो ये सारे ही टॉपिक आज के लेक्चर में हम कवर करने वाले हैं। और एक बात और कि अगर आप मेरे चैनल पर आज फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और अगर ये लेक्चर समझ में आए तो इसको लाइक भी करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करिएगा, राइट। तो फिर चलिए हम आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं।
E O Q, ये जो वर्ड है E O Q means economic order quantity. ठीक है, तो चलिए इस वर्ड को तोड़ लेते हैं। Economic Order Quantity यानी ये वो साइज ऑफ ऑर्डर है, Economic Order Quantity वो साइज ऑफ ऑर्डर होता है which gives the maximum economy in purchasing any material. किसी भी मटेरियल को जब परचेज किया जाता है, ठीक है, तो वो साइज ऑफ ऑर्डर यानी एक बार में हम कितनी साइज ऑफ ऑर्डर प्लेस करें ताकि जो बिजनेस है उसको मैक्सिमम इकोनॉमी मिले, मैक्सिमम फायदा हो। ठीक है, that is called E O Q, इसी को E O Q कहते हैं। ठीक है, E O Q का दूसरा नाम भी है, इसको ऑप्टिमम या फिर स्टैंडर्ड ऑर्डरिंग क्वांटिटी भी कहते हैं। ठीक है, एक एग्जाम्पल के साथ समझाती हूँ तब और अच्छे समझ में आएगा। सपोज करिए एक कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, ठीक है, उसकी एनुअल रिक्वायरमेंट है कि उसको सौ टायर चाहिए, एनुअल रिक्वायरमेंट है उसकी, यानी जो कंपनी है वो साल में सौ टायर परचेज करती है। तो कंपनी के पास क्या क्या ऑप्शन है? कंपनी ऐसा भी कर सकती है कि सौ टायर एक बार में परचेज कर ले, या ऐसा भी कर सकती है कि फिफ्टी फिफ्टी करके दो बार में ऑर्डर प्लेस करे, या ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव करके चार बार में ऑर्डर प्लेस करे, या बीस बीस करके पांच बार में ऑर्डर प्लेस करे और सामान खरीदे। ठीक है, तो ये चारों ही ऑप्शन कंपनी के पास अवेलेबल हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं, दस दस करके दस बार ऑर्डर प्लेस करे और दस बार सामान मंगाए। ठीक है, ये मैंने यहाँ पे केवल एक एग्जाम्पल लिया है समझाने के लिए। तो कंपनी के सामने ये चार ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो इन चार ऑप्शन में कंपनी वो ऑप्शन चूज करेगी, वो साइज ऑफ ऑर्डर चूज करेगी जिसमें कंपनी को मैक्सिमम इकोनॉमी मिले, मैक्सिमम फायदा हो। कंपनी वो ऑर्डर चूज करेगी, यानी शायद पचास यूनिट या शायद पच्चीस यूनिट या शायद बीस यूनिट, वो कैलकुलेट करके देखेंगे कंपनी वो इनमें से साइज ऑफ ऑर्डर चूज करेगी जिसमें कंपनी को मैक्सिमम फायदा हो। ठीक है, this is called E O Q, economic order quantity. वो ऑर्डर क्वांटिटी, वो साइज ऑफ ऑर्डर जिससे कंपनी को मैक्सिमम इकोनॉमी मिले। ठीक है, this is called economic order quantity. अब ये जो Economic Order Quantity है ये दो फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, पहला है Ordering Cost, दूसरा है carrying Cost. ठीक है, ये दो फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, ordering cost and carrying cost. चलिए देखते हैं Ordering Cost क्या होता है। तो Ordering Cost है cost of placing an order, यानी एक बार ऑर्डर प्लेस करने में जो खर्चा आता है उसको कहते हैं Ordering Cost. ठीक है, Ordering Cost क्या है? Cost of placing an order. एक बार ऑर्डर प्लेस करने में खर्चा आता होगा, बार बार आपको जो भी सप्लायर है उससे बात करनी पड़ेगी, टेंडर भी निकालना पड़ सकता है और बार बार सामान को ट्रांसपोर्ट करके आपको अपने वेयर हाउस, अपने स्टोर में मंगाना पड़ेगा। तो बार बार ऑर्डर प्लेस करने में जो खर्चा आता है, एक बार ऑर्डर प्लेस करने में जो खर्चा आता है, that is called ordering cost. ठीक है, अब चलिए उसी एग्जाम्पल के साथ समझते हैं जो अभी मैंने एग्जाम्पल बताया था, हंड्रेड टायर्स की रिक्वायरमेंट है। तो अगर सपोज करिए कंपनी बीस बीस करके पांच बार मटेरियल मंगा रही है, पांच बार टायर मंगा रही है, तो यहाँ पे कंपनी पांच बार ऑर्डर प्लेस कर रही है ना, तो यहाँ पे क्या है, Ordering Cost ज्यादा आएगी। लेकिन कंपनी अगर पचास पचास करके दो बार सामान मंगा ले रही है तो यहाँ पे क्या है, कंपनी ने दो बार ऑर्डर प्लेस किया तो यहाँ पे Ordering Cost कम आएगी। ठीक है, देखिए रिक्वायरमेंट उतनी की है, रिक्वायरमेंट सौ यूनिट की ही है। ठीक है, सौ यूनिट को जब कंपनी बार बार ऑर्डर प्लेस करके सामान मंगाएगी तो Ordering Cost ज्यादा आएगी, और अगर अगर दो बार में ही अपना सामान मंगा ले रही है तो Ordering Cost कम आएगी। ठीक है, अगला देखते हैं carrying Cost. carrying Cost क्या होता है? carrying Cost वैसे नाम से ही समझ में आ रहा है, कैरिंग मतलब स्टोर करना। ठीक है, the cost of carrying और storing one unit of material, यानी एक यूनिट मटेरियल को स्टोर करने, कैरी करने में जो खर्चा आता है that is called carrying cost. ठीक है, समझ में आया? स्टोर में जो मटेरियल है, एक यूनिट मटेरियल को कैरी करने, स्टोर करने में जो खर्चा आता है that is called carrying cost. ठीक है, मटेरियल को स्टोर में जब आप स्टोर करते हैं, ठीक है, तो कुछ स्टोर कीपिंग का खर्चा आता है, ठीक है, उस मटेरियल का कुछ इंश्योरेंस कराना पड़ेगा, ठीक है, तो ये सब खर्चे आते हैं, तो इन्हीं को कहा जाता है carrying Cost. अब जरा एग्जाम्पल से ही समझते हैं, वही वाला एग्जाम्पल, हंड्रेड टायर की रिक्वायरमेंट थी। तो अगर कंपनी पचास पचास करके दो बार में सामान मंगा रही है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, एक बार में आपको पचास यूनिट स्टोर करनी पड़ेगी, तो यहाँ पे जो carrying Cost क्या है, ज्यादा आएगी। ठीक है, लेकिन अगर यहीं पर कंपनी बीस बीस करके पांच बार में सामान मंगा रही है तो एक बार में स्टोर में केवल बीस यूनिट ही आप स्टोर कर रहे हैं ना, ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, carrying Cost कम आएगी। तो आपने नोटिस किया कि जब आप बीस बीस करके पांच बार में सामान मंगा रहे हैं तब क्या होता है, carrying Cost कम लगती है, लेकिन वहीं पे Ordering Cost क्या होती है, ज्यादा लगती है। और जब आप पचास पचास करके दो बार में सामान मंगा रहे हैं तो यहाँ पे क्या होगा, Ordering Cost कम लगेगी क्योंकि ऑर्डर केवल दो बार प्लेस किया है, बट यहाँ पे carrying Cost का खर्चा ज्यादा आएगा क्योंकि यहाँ पे ज्यादा क्वांटिटी ऑफ मटेरियल आपको स्टोर में होल्ड करना पड़ेगा, यहाँ पे कम होल्ड करना पड़ेगा, इसलिए यहाँ पे carrying Cost कम आएगी। ठीक है, तो आपने देखा ये जो carrying Cost और Ordering Cost है ये दोनों इनवर्सली रिलेटेड हैं, एक कॉस्ट बढ़ रही होती है तो दूसरी कॉस्ट घट रही होती है। ठीक है, तो अब सवाल आता है कि E O Q कैसे डिटरमाइन करें। तो there is a requirement to maintain a proper balance between these two opposing factor. ये जो दो अपोजिंग फैक्टर है, Ordering Cost और carrying Cost, इनके बीच में एक प्रॉपर बैलेंस मेंटेन करना बहुत जरूरी है। तो E O Q क्या होता है? E O Q वो लेवल होता है, ठीक है, at which the aggregate of these two cost is minimum. ठीक है, E O Q वो लेवल होता है जिसपे ये जो सम होता है carrying Cost का और Ordering Cost का जो सम होता है वो मिनिमम हो, उसी को कहते हैं E O Q। ठीक है, तो E O Q क्या है? E O Q वो लेवल है at which ordering cost and carrying cost का जो सम है वो मिनिमम हो, उसी को हम E O Q कहेंगे, राइट।
चलिए इसका फॉर्मूला देखते हैं। फॉर्मूला है Q equals to under root two U P divided by S, ठीक है। यहाँ पे Q क्या है? Q है Economic Order Quantity जो आपको कैलकुलेट करना है। U क्या है? U है क्वांटिटी जो आप परचेज करते हैं साल में, जिसकी रिक्वायरमेंट है, ईयरली जो रिक्वायरमेंट है। P क्या है? Cost of placing an order, एक ऑर्डर प्लेस करने का जो खर्चा है। S क्या है? Annual cost of storage of one unit of material, एक यूनिट मटेरियल को स्टोर करने का जो खर्चा है साल का, that is S, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या हुआ? फॉर्मूला हुआ under root two U P divided by S, ठीक है। फॉर्मूला लर्न हो जाएगा। चलिए एक ट्रिक बताती हूँ। लिखिए फॉर्मूला क्या है, अंडर रूट टू यूपी के स्टूडेंट, ठीक है। अब फॉर्मूला लर्न हो जाएगा। <laughs> इससे आसान तरीका कुछ नहीं हो सकता है। आ, वैसे this is just a joke, आप भले ही यूपी के स्टूडेंट हैं चाहे किसी भी स्टेट के स्टूडेंट हैं, ये जो फॉर्मूला है ई ओ क्यू का ये यही है, under root two U P divided by S. वो तो बस मैंने लर्न करने का एक बनाया, ठीक है। वैसे शायद मुझे यूपी इसलिए स्ट्राइक किया क्योंकि मैं ग्रेटर नोएडा की हूँ, ठीक है, इसलिए मुझे यहाँ पे उत्तर प्रदेश स्ट्राइक किया, ठीक है। तो अंडर रूट टू उत्तर प्रदेश के स्टूडेंट, ठीक है। तो इस तरीके से आप ई ओ क्यू का फॉर्मूला लर्न कर सकते हैं, जहाँ पे यू क्या है एनुअल रिक्वायरमेंट, पी क्या है cost of placing an order, S क्या है cost of storing one unit of product, ठीक है। तो इस तरीके से आप फॉर्मूला लर्न कर सकते हैं। आइए ग्राफिकल मेथड से देखते हैं कि अगर ई ओ क्यू को ग्राफ से फाइंड आउट करना है तो यहाँ पे मैंने एक ग्राफ बनाया है जिसमें मैंने एक्स एक्सिस पे शो किया है यूनिट पर ऑर्डर, यानी एक बार ऑर्डर करने में कितने यूनिट का ऑर्डर प्लेस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ लाइंस हैं जैसे two fifty unit, five hundred unit, seven fifty unit, ठीक है। और मैंने वाई एक्सिस पे शो किया है कॉस्ट, ठीक है, जैसे यहाँ पे मार्क है four hundred, two hundred, four hundred, six hundred, ठीक है। अब अगर मुझे carrying Cost शो करनी हो तो carrying Cost का हम जानते हैं जैसे जैसे ऑर्डर की साइज बढ़ती जाती है carrying Cost क्या होता है, बढ़ता जाता है, ठीक है। जितना ऑर्डर बढ़ जाएगा उतना ज्यादा क्वांटिटी ऑफ मटेरियल हमें कैरी करना पड़ेगा, तो कॉस्ट ऑफ कैरिंग ये बढ़ता जाता है। लेकिन जैसे जैसे ऑर्डर की जो क्वांटिटी है वो बढ़ती जाती है उसके साथ ही हमारी जो Ordering Cost है, ठीक है, वो क्या होती है, कम होती जाती है, राइट। अब जिस पॉइंट पे ये जो दो टाइप की कॉस्ट है जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट करते हैं ना, दिस, इस पॉइंट से क्या करेंगे आप एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे यहाँ पे, ठीक है, यही होता है ई ओ क्यू, ठीक है। ई ओ क्यू क्या है? ई ओ क्यू वो पॉइंट है जिस पॉइंट पे ये दोनों लाइन इंटरसेक्ट करती हैं और उस लाइन को यहाँ पे आप कट करिए, ठीक है। तो एग्जाम्पल लेते हैं कि शायद ये तीन सौ यूनिट पे कट कर रहा है, ठीक है। तो ये जो तीन सौ यूनिट है ये क्या है, ई ओ क्यू, ये Economic Order Quantity है, यानी कंपनी को एक बार में तीन सौ यूनिट का ऑर्डर प्लेस करना चाहिए, ठीक है। This is E O Q. अगर ग्राफ से फाइंड आउट करना हो तो ऐसे फाइंड आउट किया जाता है कि ई ओ क्यू वो लेवल होता है जिस लेवल पे दोनों जो कॉस्ट लाइन है इंटरसेक्ट करती हैं, उसको ई ओ क्यू कहते हैं। और अभी हमने एक लॉजिक और देखा था कि जो टोटल कॉस्ट है वो जिस पॉइंट पे मिनिमम हो उसको भी E O Q कहते हैं, ठीक है। तो ये देखिए carrying Cost और Ordering Cost को वैसे तो हमने ये शो किया है, बट अगर हम इन दोनों को सम करें तो जो टोटल कॉस्ट आएगी इसका ग्राफ कुछ ऐसा है, ठीक है। तो ये जिस पॉइंट पे मिनिमम होगा वो वही पॉइंट होगा जिस पॉइंट पे ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से भी आप अगर परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे तो ये तीन सौ पे ही कट करेगा, ठीक है। तो E O Q आ गया तीन सौ, राइट। चलिए अब मैं आपको एक न्यूमेरिकल कराने जा रही हूँ, अच्छे से समझिएगा इसे, ठीक है। और इस लेक्चर के ओवर होने के बाद ये जो क्वेश्चन है आप खुद से ट्राई करेंगे, अभी मैं आपको समझा दे रही हूँ, फिर उसके बाद आप कॉपी में बिना देखे ये क्वेश्चन खुद करेंगे और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि आपका आंसर आया कि नहीं आया, राइट। और ये जो क्वेश्चन है ये B.COM के क्वेश्चन पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है, लास्ट फाइव ईयर में आया है क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, एक रेफ्रिजरेटर मैन्युफैक्चरर है, आ, वो परचेज कर रहा है sixteen hundred units of a certain component from B. वो बी से कोई कंपोनेंट है रेफ्रिजरेटर बनाने में यूज होता है, वो बाय कर रहा है, कितने यूनिट, सोलह सौ यूनिट, ठीक है। और उसका एनुअल यूजेज भी सोलह सौ यूनिट है, सिक्सटीन हंड्रेड यूनिट इसकी रिक्वायरमेंट भी है, ठीक है। Ordering Cost कितना है, Ordering Cost है रुपीज हंड्रेड, यानी एक बार ऑर्डर प्लेस करने में सौ रुपए का खर्चा आता है। और ये जो मटेरियल है इसका वन यूनिट को एक साल तक स्टोर करने में कितना खर्चा आता है, आठ रुपए, ठीक है। तो आपको फाइंड आउट करना है Economic Order Quantity, राइट। और आपको साथ में ये भी फाइंड आउट करना है कि साल में कितने ऑर्डर उसे प्लेस करने पड़ेंगे, ठीक है। अपनी जो रिक्वायरमेंट है सोलह सौ यूनिट की, इसको फुलफिल करने के लिए साल में कितने बार ऑर्डर प्लेस करने पड़ेंगे। और आपको ये भी फाइंड आउट करना है कि टाइम इंटरवल, ये है time interval between two orders, दो ऑर्डर प्लेस करने के बीच में टाइम इंटरवल कितना होगा, ठीक है। तो चलिए करना शुरू करते हैं। फॉर्मूला तो हम जानते हैं, क्या है formula, under root two Uttar Pradesh के स्टूडेंट, ठीक है, ये फॉर्मूला है under root two U P by S, ठीक है। अब यू हमें दिया गया है, यू क्या है, एनुअल रिक्वायरमेंट, ठीक है, सिक्सटीन हंड्रेड यूनिट, या कह लीजिए जितना परचेजिंग कर रहे हैं वो सिक्सटीन हंड्रेड यूनिट है। पी क्या है, cost of placing an order hundred question में दिया है, और एट क्या है, cost of storing one unit of product, ठीक है, ये भी क्वेश्चन में दिया है। आपने इनको पुट किया, आया फोर्टी थाउजेंड, इसका अंडर रूट लिया, आ गया टू हंड्रेड यूनिट। इसका मतलब क्या है कि कंपनी को एक बार में दो सौ यूनिट का ऑर्डर प्लेस करना चाहिए, ठीक है। साल भर की रिक्वायरमेंट कितना है, सोलह सौ यूनिट, एक बार में ऑर्डर कितना प्लेस करना चाहिए, दो सौ यूनिट, यानी दो सौ यूनिट कितनी बार प्लेस करना चाहिए, आठ बार प्लेस करेंगे तो साल की रिक्वायरमेंट पूरी हो जाएगी सोलह सौ यूनिट, ठीक है। बहुत ही आसान होता है इसके क्वेश्चंस करना E O Q के, ठीक है।
तो इस तरीके से आप E O Q calculate करेंगे। सिंपली सारे फिगर आपको क्वेश्चन में दिए हैं, आप इन्हें पुट करिए, you will get the answer. ठीक है, इसके साथ एक सेकंड इसमें भी पूछा गया था कि आपको कितनी बार ऑर्डर प्लेस करने पड़ेंगे साल में। तो अभी आपने निकाला कि सोलह सौ की रिक्वायरमेंट है, दो सौ का ऑर्डर एक बार में प्लेस करेंगे, यानी आपको आठ बार ऑर्डर प्लेस करना पड़ेगा ना। चाहे इसको ऐसे करके डिवाइड करके निकाल लीजिए, सोलह सौ साल की रिक्वायरमेंट और एक बार में दो सौ का ऑर्डर, यानी डिवाइड करेंगे तो आ गया आठ बार, यानी साल में आपको आठ बार ऑर्डर प्लेस करना पड़ेगा, राइट। इसके साथ आपको ये भी पूछा है कि दो ऑर्डर के बीच में कितना टाइम इंटरवल, कितना गैप होगा। ठीक है, तो हम जानते हैं साल में कितना महीने होते हैं, बारह महीने। ठीक है, और बारह महीने में हम आठ बार ऑर्डर प्लेस कर रहे हैं, तो इनको डिवाइड करिए, आपका आ जाएगा वन पॉइंट फाइव मंथ, यानी कि हर डेढ़ महीने पे हमें ऑर्डर प्लेस करना होगा। हर डेढ़ महीने पे जब हम हर डेढ़ महीने पे जब हम दो सौ यूनिट का ऑर्डर प्लेस करेंगे, तब जा करके हम आठ महीने में सॉरी आठ बार ऑर्डर प्लेस करके जो हमारी सोलह सौ यूनिट की रिक्वायरमेंट है वो हमारी फुलफिल हो जाएगी। समझ में आया? हर डेढ़ महीने पे हम दो सौ यूनिट का ऑर्डर प्लेस करेंगे, कितनी बार प्लेस करेंगे, आठ बार प्लेस करेंगे, इससे हमारी जो सोलह सौ यूनिट की रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो जाएगी। ठीक है, this is the whole concept of E O Q. ये पूरा कॉन्सेप्ट था E O Q का। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। वैसे अब इससे आसान कुछ नहीं हो सकता है। ठीक है, चलिए फिर मैं आज का लेक्चर यहीं पे वाइंड अप करती हूँ। This was all about this lecture. Next lecture में हम लोग लीफो, फीफो और हीफो पे क्वेश्चन करेंगे, वो कॉन्सेप्ट समझेंगे। ठीक है, तो चलिए आज का लेक्चर यहीं पे स्टॉप करते हैं। This was all about this lecture. Thank you and have a good day. God bless you.